देखिए हम फिर से समझेंगे इन, INTO, इन या INSIDE क्या है, THROUGH क्या है, इन का यूज़ हम लोग बेसिकली कहाँ करते हैं। देखो INTO का यूज़ करते हैं मोशन के लिए, कोई चीज़ यहाँ से यहाँ गई है मोशन करते हुए और अंदर गई है तो यूज़ करते हैं INTO. और इनका यूज़ कहाँ करते हैं, यहाँ पे टू डी होता है, टू डी के सेंस में हम लोग यूज़ करते हैं इन। इन या INSIDE बात एक ही है, हम लोग यूज़ करते हैं थ्री डी के सेंस में। एग्जाम्पल के THROUGH हम लोग समझेंगे। और THROUGH का यूज़ करते हैं थ्री डी डायमेंशन के लिए, जैसे कोई पाइप से जा रहा है, कोई जंगल से जा रहा है, कोई सिटी से होते हुए जा रहा है, तो होते हुए के सेंस में हम लोग यूज़ करते हैं THROUGH. जैसे कि the king went through the jungle, ठीक है। इन का यूज़ करते हैं in family, in year, in century, in mind, in book, in movie, ऐसे करके इनकी लिमिट होती है। In childhood, in poverty, in democracy, in slavery, in health, in confession, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं, मैंने सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पे दे दिए हैं। On TV, on air, on phone, on internet, on Facebook, on Instagram, on Twitter etcetera, जो भी आपको अच्छे लगते हो चलाने के लिए, ऑन यूट्यूब। हम बात करें बेसिकली इनमें क्या डिफरेंस है, जैसे कि इसमें या फिर इन दोनों मान लीजिए इनमें और इसमें क्या डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि इन जो है इनकी एक लिमिट होती है, इन जो है वो लिमिटेड है और ऑन जो वो अनलिमिटेड है। ये इन लिमिटेड और ऑन अनलिमिटेड, ये समझ में नहीं आया कि लिमिटेड और अनलिमिटेड का मतलब क्या है। आइए समझते हैं एग्जाम्पल से। अगर हम बात करें the magician turn the mouse dash a cat, मतलब पहले वो माउस था, वो बाद में बदल गया कैट में, इसका मतलब इसमें चेंजिंग हुई है। जब चेंजिंग होगी तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे INTO का। अगर ये पार्ट वाइज वीडियो चल रहा है तो जो नए लोग हैं मैं उनसे सजेस्ट करना चाहता हूँ उनको कि पाँच छः सात आठ वीडियो पहले जाना, इन सभी का मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल बताया था किसका कहाँ पे यूज़ होता है और उन्हीं का यूजेस, उन्हीं का यूजेस जो है वो हम लोग यहाँ पे सीख रहे हैं। और मैं उनको सजेशन एक और देना चाहता हूँ कि आप इन सबको छोड़िए, आप नंबर एक वीडियो से देखिए, टाइम लगेगा काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को देखने के लिए, दो तीन महीने में कवर नहीं हो पाएगा मेरे ख्याल से सिलेबस। हाँ ये ज़रूर, अगर पाँच छः घंटे आप रोज़ पढ़ोगे तो शायद सिलेबस कवर ज़रूर हो जाएगा, आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी, इसलिए लाइन से पढ़िए। साइड वीडियोस के डिस्क्रिप लिंक दिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट देखते हैं, the man translate the paragraph dash English. किसी आदमी ने किसी पैराग्राफ को इंग्लिश में कन्वर्ट किया, ट्रांसलेट किया, इसका मतलब ये क्लियर है कि इंग्लिश में अगर पहले से होता तो फिर इंग्लिश में क्यों किया जाता। मैं कहूँ इस काले पेन को थोड़ा काला कर दो, जब ये ऑलरेडी काला तो उसको काला कैसे करोगे। तो यहाँ पे पैराग्राफ इंग्लिश में नहीं था और इंग्लिश में किया, इसका मतलब वहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, और जब ट्रांसफॉर्मेशन होगा तब यहाँ पे INTO होगा। जैसे माउस से कैट बना, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, ऐसे ही पैराग्राफ को इंग्लिश में कन्वर्ट किया, ट्रांसलेट किया।
There are some trees dash the park. अब पार्क में कुछ ट्री हैं, तो यहाँ पे जनरल सेंस की बात हो रही तो इन द पार्क मालूम भी है। There are some books dash the box. अगर बॉक्स की बात करें तो बॉक्स जो है थ्री डी डायमेंशन होता है, और थ्री डी डायमेंशन अगर इसमें है तो यहाँ पे दो वर्ड लग सकते हैं, इन या INSIDE, दोनों सही हैं। There are some books dash pocket. Pocket की बात की तो वो तो बंद होता है, तो हम वहाँ पे लगा देंगे in. I saw the man dash the book. मैंने उस आदमी को बुक में देखा था, मैंने उस आदमी को बुक में देखा था। तो बुक की अगर बात की जाए तो बुक जो है वो एक लिमिटेड सोर्स होता है, तो हम वहाँ पे लगाएंगे इन। आई बात फिनिश नहीं हुई है, अब हम समझते हैं आगे। I saw the man dash TV. अब टीवी की बात करें तो टीवी अनलिमिटेड है। देखो एक बुक की एक सीमा है, एक लिमिट है, उसके बाद वो फिनिश हो जाती है। टीवी का कोई भी एंड नहीं है। आप एक सिंगल चैनल लगा दो, अपनी लाइफ काट दोगे, लेकिन उस चैनल पे कई प्रोग्राम फिनिश नहीं होंगे। ठीक है, अब ये मत कहना कि इस आदमी को मैंने तो हर बार तो देखा ही नहीं है। वो आदमी भले ही ना दिखाई दे, लेकिन यहाँ पे सोर्स क्या दिया, सोर्स दिया टीवी, तो सोर्स जो वो अनलिमिटेड है, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑन। ये सोर्स जो वो, वो लिमिटेड है, इसलिए मेरा यूज़ होगा इन। अच्छा, I listen the man dash air All India Radio. तो कॉमन सेंस की बात है, ऑल इंडिया रेडियो कोई एंड he नहीं, वो तो अनलिमिटेड है, तो वहाँ पर यूज़ होगा ऑन। अच्छा, यहाँ पे द क्यों नहीं लगा, ऑन द टीवी क्यों नहीं होता है, ऑन द एयर क्यों नहीं होता है? ऑल इंडिया रेडियो ऑलरेडी एक है, टीवी ऑलरेडी एक है सोर्स, वो कंफर्म भी पहले से ही है, इसलिए वहाँ पे हम लोग द का यूज़ नहीं करते हैं। अगर मैं बात करूँ आर्टिकल्स की, तो आर्टिकल एक शुरुआत से पढ़ते चले आओगे, जो भी मैंने बेसिक का पहला वीडियो दिया है, तो वहाँ से यहाँ तक आने में आए थे मेरे ख्याल से साढ़े तीन सौ वीडियो, तीन सौ से साढ़े तीन सौ के आसपास वीडियो होने वाले होंगे। तो इनमें आपने चेक किया होगा मैंने आर्टिकल ए एन द की बात हर जगह की है, एडजेक्टिव बात हर जगह हुई है, प्रपोजिशन की बात हर जगह हुई है। तो आप सोचो कि आर्टिकल इकट्ठा एक ही जगह पढ़ा दिया जाएगा और पूरा ज्ञान मिल जाएगा, पॉसिबल नहीं है। केवल आर्टिकल लगाने के और ना लगाने के मोर देन 200 रूल्स हैं, 200 से ज़्यादा नियम ऐसे हैं जहाँ पे आर्टिकल लगेगा, जहाँ पे आर्टिकल नहीं लगेगा, और जहाँ पे आर्टिकल आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, वो सेंस पे डिपेंड करता है, उसकी तो कोई लिमिट ही नहीं है। तो इस हिसाब से तो हमें ये समझ में आ रहा है कि आर्टिकल एक जगह नहीं पढ़ा जा सकता है, कोई भी चैप्टर एक जगह पढ़ा नहीं जा सकता, वो पूरे इंग्लिश से, से मैच करता है, उसको उस जगह पढ़ना भी चाहिए। वो हर जगह इंक्लूड है, क्योंकि लैंग्वेज जो है वो कोई चैप्टर में उसको हम लोग सीमित नहीं कर सकते, वो अनलिमिटेड है। ठीक है, तो ओवरऑल मैं आपको यहाँ समझाया किसमें क्या डिफरेंस है और आपको ये समझना है कि किसका यूज़ कहाँ पे करना है। आज के टाइम के हिसाब से मैंने यहाँ पे कुछ नए वर्ड्स भी लिए, जैसे कि सोशल मीडिया के फेसबुक है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इंटरनेट, ये सब लोग यूज़ करते हैं, या यूट्यूब है, इसलिए मैंने यहाँ पे एग्जांपल समझा भी दिया कि इनके साथ में क्या आएगा। यही आपको भी फोकस करना है।